तो आज का मैच बहुत ही ज्यादा एक्साइटिंग होने वाला है इंडिया और बाकी आप थमनेल और टाइटल से तो समझी जाओगे कि किस लेवल तक के मैच होने वाला है और इससे पहले वाला मैच भी बहुत थ्रिलिंग मैच था वह भी जाके देख लेना एंड स्क्रीन प तो आरा बहुत ही उचा चक्का उपर डाल दी थी बाउल और ये मनीश पार्टी की अगली बाउर शोबित ने श्वाट मा रहा है और ये बहुत ही अच्छा effort यहाँ पे बहुत ही तक्डी फेलिंग प्रवाइब ने कर दिया काम रोहित की अगली बॉल हिमाँशू के लिए और यह बाद डाल दिया की पर ने बहुत ही गंदी फिल्डिंग चार रन और यह काश अपना अगला वर लेकर आए और आता ही बहुत ही बड़ी अटाम करवाया है यहां पर यह आकाश की अगली बॉल और इसको उठा के मार दिया पॉइंट के ओपर से चार रन मिल जाएंगे बाँशू को और यह रोहित फिर से अटेक में बापेस आता ही लेकसाइट की तरफ ड्रिफ्ट कर चुके हैं इसका पूरा फायदा उटा है सचिन ने मिल जाएंगे चार रन और यह रोहित की अगली जी आए बारिंग पर बहुत ही दिकज बॉलर है लेकिन इमान्शू भी अच्छे बैट्समन है आता ही इन्हें मार दिया है चार रन में स्वील्ड का मिलेगा चापका है और रोहित की अगली बॉल अभी तक बैट्समन इसको बांद के रखावा है और इमान्शू ने ऊपर नहीं ड्रॉप कर दिया है आप ऐसे मिस्विल्ड नहीं कर सकते हो इस टीम के खिलाब और यह काश की अगली बॉल और यह लेक्साइट की तरफ डाल दिया है वाइड हो जाएगी साथ में मिलेंगे चायर रन अच्छा का सा प्रैशर बना रखा ता बॉलर्स नहीं लेकिन य यह बेट्समें और यह सांगवान बॉलिंग पर और यह बॉलर की तरफ ही मार दिया है कोई ने बताए लखी को कि इनके खुद के प्लेर नहीं यह शॉट मारा था इनकी तरफ फिल्डिंग टीम ने नहीं मारा था और फुल गुस्से में आ चुके हैं लखी एक और मार दिय है चका और यह अगली बॉल फिर से उठाके वही मार दिया है छे रन के लिए सेम नतीजा और जैसे ही यह दोनों बैट्समें ने अपने गेर चेंज करें और सामने की तरफ शॉट्स लगाए जा रहे हैं मुझा लगता है बॉलर और अंपार के लिए मेंडेटरी कर देना च की तरफ से छे रन के लिए बहुत महंगा ओबर जाता हुआ और कोली जी इस पर साइड बदल का आया है देखते हैं नतीजे पर क्या फरक पड़ता है कुछ फरक नहीं पड़ा है उठाके फिर मार दिया है छे रन के लिए और क्रिकेटर चॉइस अपने फिर एक बाद और ट स्कोर बहुत जादा उपर जाने वाला है लेकिन इस ओवर ने आके थोड़ी सी ले बदली है इन दोनों बैट्समेंस की और आकाश जी आए हैं बॉलिंग करने के लिए और यात ही उठा के मार दिया है इने डिस्टेंस जाता मिला नहीं ऑपरचुनिटी एक क्रियेट करिए यह देखते हैं कैश पकड़ते हैं नहीं कैश पकड़ी फिर से यह इनका दूसरा ट्रोप है आज का और यहां मिल जाएंगे दो रन टेलिप्स क्रिकेट क्लूब को और यहां काश जी की अगली बोर लखी को लखी ने स्टेप आउट करके मार दिया है चार रन के लिए पूरे और मनीश बाटी एक बार फिर अटैक में और आते हैं इनको उठा के मार आए शायद हुई है उपर्चुनिटी एक क्रियेट यहां पर लेकिन कोई फिल्टर नहीं है असपास और मिल जाएंगे लखी को यहां पर पूरे चार रन और यह मनीश बाटी की फिर से अगल लखी को लेक्सेट कर गए हैं मार के सीधा भाग लिया लेकिन फिल्टर के हाथ में रन आउट का पूरा चांस और यह मिस्स कर दिया है कीपर ने और एक पर फिर सांगवान बॉलिंग अटैक में और इनको भार वेज दिया है लखी ने पूरे छे रन के लिए और सांगवान की अगली बॉल घुमा के मान नहीं कोशिच लेकिन लगी है कती और बॉल जा रही है बाउंडर लाइन के तरफ और मिल जाएंगे चार रन और सांगवान के अगली बॉल लखी पहले ही शिफ्ट कर गए बॉलर ने देख लिया था बहुत यूचा शॉट लगाया है ज्याद दो सुटीन रन जीत के लिए और आता ही पहली बॉल पर शॉट मार दिया मिस्फील्ड हो चुकिए यहां पर और मिस्फील्ड के मिल गए चार रन देव को और रेज़त की अगली बॉल देव हैं तयार और उठा के मार दिया है लोगमाउफ की तरफ से मिल जाएंगे चार रन यह लग्की आए आटेक में आते हैं इसलोर बॉल डाली है और LBW की जोरदार अपील लेकिन यहां पर कुछ मिलेगा नहीं और यह लग्की की अगली बॉल बॉंसर मारने ही कोशिश और इसको पूल करने ही कोशिश गये दिमिस टाइम हो सकते है कैच हो नहीं लेकिन यहां मिल जाएंगे चार रन देव को और ये रज़त की अगली बॉल बॉल तो बहुत अच्छी दिमिस हो गई है कीपर सेंक IPL के लिस्स से नाम काड़ना पड़ेगा क्योंकि दे दिया है यहां चार रण क्योंकि अल्रेडी तीन ओवर में 42 रण बना चुकी है यह जोड़ी और यहां पर भी अच्छा एक शौट मार दिया लेकिन सौरब के उतनी अच्छी फिल्डिंग लेकिन फिर भी दो रण से नहीं रोख पाएंगे दोनों बैट्समेन को और यह अगली बॉल क्रिशन यादव को और स्वीप शौट मार दिया है उठाके बाउंडर लाइंग की तरफ लेकिन बहुत ही अच्छा कैस वहां रजट का और टेलिप्स को मिल चुकी अपनी पहली सफलता और यहां विकिट गिरता है वापिस पेस आचुकी है अटैक में और रजट अपने वही अपनी तेज तर्रार बॉलिंग के साथ बॉल को डॉट कराते हुए कोई जवाब नहीं है देव के पास इंग बॉलों का सीधा हाथ में गई है फिल्टर के और प्रेशर बिल्ड हो रहा है क्योंकि स्कोर भी चेस करना है 200 प्लास और यह आवा में फि विल्डिंग बॉड़ी ऑन दा लाइन और एक और बॉल और शॉट डाल दिये थोड़ी है लेकिन उतना ही अच्छा शॉट कवर्स की तरफ निकाल दिया बॉबी ने चार रन के लिए और इस विज़ा सुनील आ चुके है अब इन्होंने बहुत शांदर कैच पकड़ा तो पहली बॉल पर विकेट दिल वा चुके हैं बॉबी ओ चुके हैं लबी ड़ी ओ आउट और ये सुनील की अगली बॉल एक सेट की तरफ डिट कर चुके हैं शशांग ने बहुत अच्छा ग्लांस करा है देखते क्या होता है और बहुत तेजी के साथ रज़त भागते वह आ सब्सक्रार CT करवाइती और मैच को भी जितवाया था देखते हैं इस बर क्या कमाल कर पाते हैं मनीश बाल Doo sup manifestu को रहता हैं और ये इनका दूसरा ओवर έχει इसमें बीव बातिको शांत रखखा हुआ है देखिए अब सशांक के साथ क्या रहती एंट कि रण नीदी लेकिन ए और फिर से कुछ नहीं करने दिया है मनीश बाटी को इस बाल पर फिर सुनील अटेक में सशांग के तैयार घुमा के मारा आई शौड लेकिन कत्ती का निकल चार रण स्कोर रोड में जो रहेंगे पूरे चार और यह सुनील के अगली बाल मनीश बाटी को यह लेक्साइट कर गहें और इसको गुमा के मार दिया चार रण के लिए मनीश बाटी ने और साइड बदल के आए मनीश बाटी के लिए और बॉल डाली और फिर से वही नतीजा साइड बदली यह नतीजा नहीं चार रण चार रण और कप्तान और मनीश बाटी फिर आम ने सामने और इस बाट मनीश बाटी ने जड़ दिया चार रण और विवेक त्यागी की अगली बॉल सशांग को स्टेप आउट करके मार दिया है उपर छे रन के लिए लगता है आज सारे चिडिया के घोजले यही तुटवाएंगे और मनीश बाटी को डालते हुए अपनी आखरी बॉल और यह भी स्टेप आउट करके इनों ने जड़ द सबीट को है कि अगली बॉल उठाकर मार दिया है सिधह च्छे रन के लिए यह र्वाल सुनील की और एक और उठाकर मार दिया च्छे रन बहुत-धी-मैंगा-बॉल साबित होता हुए और यहां मनीश बाटी को अगली बॉल डालेंगे अपनी सुनील और इस पर भी उठाके हम लगा दिया है इस शौर्ड और मिल जाएंगे चार रन बहुत महँगा और यहां लग्की की अगली बॉल क्रिकिटर चॉइस को चाहिए 32 रन 17 बॉलो में और यहां पे लगा दिया है मनीश बाटी ने एक शांदार चौका और यह लकी की अगली बॉल सशांग को और बहुत अच्छा पुल मारा है सशांग ने चार रन के लिए तो निस्वा ओवर लेकर आ चुके हैं रजत और चाहिए 23 रन 12 बॉलों में और यह बाटी ने मारा बहुत अच्छा शॉट लेकिन अच्छे फिल्डिंग पूरी कमिटमेंट के साथ थ्रो कर दिया लेकिन कुछ नहीं मिला और यह रजत की अगली बॉल मारीश बाटी ने उठा के मारा है और रजत की अगली बॉल सशांक को और यह शाउट बाटने की कोशिश लेकिन यहां पर मिलेगा सिर्फ एक रन और मनिश बाटी आ जाएंगे स्ट्राइक पे और अभी एक बॉल और बाकी एस ओवर की और यह 19 वे ओवर की आखरी बॉल मनिश बाटी ऑन स्ट्राइक 17 रन अभी भी चाहिए जितने के लिए उठा के मार दिया है सामने हैं और यह हो सकते हैं कैच आउट और हाँ यहां विकेड मिल चुके हैं रजट को और इमानश आ चुके हैं अटैक में और सतर रन चाहिए और यह पहली बॉल को मार दिया है सशांक ने एक रन के लिए और यहां पर एक रन मिल जाएगा अब इमानश डालेंगे एक नए बैट्समन को जो भी आया है मनीश बाटी का उट होने पर लेकिन आता है इन्होंने भी पहली बॉल पर लगा दिया छे रन और यह दूसरी बॉल फेस करेंगे अब और दूसरी बॉल पर भी उठा के मार दिया है लोंग और की तरफ से यहां देर से से बैट्समन हो लेकिन शॉट मार दिया है उन्होंने यहां पर एक रन तो मिले का पीछे रह जाते हैं उन्होंने थ्रो कर दिया दो रन शायद मिले नहीं दो रन नहीं मिल पाएंगे और यह मैच की आखरी बॉल जीतने के लिए चीए दो रन क्रिकेटर चोईस को औ और यह शोवित भी मिस कर दिया एक रन पूरा कर लिया है बैट्समन दो से रन के लिए तयारी करते हुए बहुत तेजी से भाग रहे हैं और यहां पर थ्रो आया है और विकेटों पर लग यह आउट और यह सूपर ओवर कमाल हो गया आज के मैच में क्या नेल बाइटिंग यह विलिए